Hello friends, welcome to A K S D Solution. How are you? I hope you will be fine. This is Ankit Kumar and uh, it is C programming Hindi tutorial. तो हम हिंदी में ही बात करने वाले हैं स्टूडेंट। देखिएगा ये हिंदी ट्यूटोरियल चल रहा है और लास्ट के लेक्चर में हमने स्ट्रिंग के बारे में देखा था। मैं दिखा दूं आपको एक बार, ये हमने स्ट्रिंग को यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया था और इम्प्लीमेंट करने के बाद उसको हमने प्रिंटिंग कराई थी। मैंने आपको टू टाइप से बताया था कि एक तरह से हम ऐसे भी कर सकते हैं, वाइल लूप के अंदर नल ऑपरेटर को यूज़ करके हम कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे नल ऑपरेटर, एंड एक तरह से हम ऐसे भी कर सकते हैं इसकी लेंथ के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम इसके आगे कुछ फंक्शन देखने वाले हैं, कैसे हम इसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो मैं स्टूडेंट आपको बता दूं, AKSD solution को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because यहाँ पे ऑल ऑफ programing लैंग्वेजेस के ट्यूटोरियल देखने के लिए मिलेंगे आपको। जितने ही programing लैंग्वेजेस हैं उन सब के ट्यूटोरियल यहाँ पे मिलेंगे आपको, and competitive programming and computer fundamental. और यहाँ पे अगर आप A Z one zero four की प्रिपरेशन कर सकते हैं तो उसका भी ट्यूटोरियल यहाँ पे आने वाला है जल्दी से। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन कर दीजिएगा प्रेस। सो बिना टाइम वेस्ट करते हुए करते हैं start. Let's start. So student मैं आ गया हूँ अपने नोट्स में, देखिएगा कुछ मैंने यहाँ पे मेथड राइट डाउन किए हैं। इन इन मेथड को हम इंप्लीमेंट करेंगे और देखेंगे ये कैसे वर्क करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास सेवन मेथड है, इनको मैं इंप्लीमेंट करूँगा। एक वीडियो में ये कवर नहीं हो सकते, तो मैं एक वीडियो में टू मेथड कवर करूँगा। फर्स्ट के टू टू एक वीडियो में एंड सेकंड टू एंड उसके बाद लास्ट के थ्री जो है वो एक वीडियो में कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले स्ट्रिंग, अगर हम ये S T R L N करके यहाँ पे लेते हैं, ये वाला जो मेथड है S T R L N, ये प्री डिफाइंड मेथड होते हैं, कौन सी स्ट्रिंग डॉट एच क्लास के अंदर होते हैं, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे करके बताऊंगा आपको इंक्लूड। उसके बाद ये करता है रिटर्न लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग की लेंथ रिटर्न करता है, ठीक। एंड उसके बाद अगर हम दूसरा देखते हैं कि ये S T R C P, S T R C P का मतलब होता है सी पी यहाँ पे है तो कॉपी, ठीक है। शुरू में सबके एस टी आर लगना है एंड उसके बाद अगर सी पी है तो कॉपी होगा, ठीक है। उसके बाद डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन बोलते हैं कहाँ पे कॉपी होना है, एंड सोर्स, सोर्स बोले कहाँ से आना है, ठीक है, इस तरह से होता है। तो उसके बाद देखो उन्होंने कहा है कि copy is the constant of source string to destination string है, सोर्स कहाँ से आएगा एंड कहाँ पे करना है, ठीक है, डेजिग्नेशन पे। उसके बाद हम देखते हैं सेकंड यह है, ये है। उसके बाद एस टी आर कैट, यहाँ पे फर्स्ट स्ट्रिंग कैट बोले तो कॉन्कैटिनेट, जो हम कॉन्कैटिनेट करते हैं वो होगा यहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट स्ट्रिंग आएगा एंड उसके बाद सेकंड स्ट्रिंग आएगा, दोनों को ऐड करने के लिए ज्वाइन कर बोल सकते हैं यहाँ पे, या कॉन्कैट्स बोल सकते हैं। इन दोनों को करने के लिए इस तरह से हम इस वाले मेथड का यूज करते हैं, ठीक है। और उसके बाद C M P, S T R C M P है। सी एम पी का मतलब होता है कंपेयर करना, कि इसके जो पर बाई पर करेक्टर है उसके अकॉर्डिंग कंपेयर करते हैं। कंपेयर कैसे होता है मैं स्टूडेंट दिखा दूं आपको, देखिएगा मैंने आपसे पहले ये टेबल आपको नहीं दिखाई थी, बट मैं अभी आपको टेबल दिखा रहा हूँ कि एक हमारे पास एस्काई टेबल होती है। एस्काई टेबल के अकॉर्डिंग सब करेक्टर कंपेयर होते हैं। It means हमारे पास जितने भी करेक्टर होंगे वो इस एस्काई टेबल के अंदर होंगे। देखिएगा ये एस्काई टेबल है, इसके अंदर डिपेंड सब यहाँ पे स्टोर होते हैं करेक्टर। मैं दिखाऊँ आपको, देखो अगर आप यहाँ से ए से लेके चलोगे और उसके बाद जेड तक चलते हो तो सिक्सटी फाइव इसकी वैल्यूज है। ये इधर इंडेक्सिंग मान लो एक तरह से, और ये इधर करेक्टर मान लो।
तो इस तरह से चलते हैं यहाँ पे नॉर्मल। एंड अगर आप स्मॉल में लेने चाहते हो तो स्मॉल में देखिएगा ये है, और एस्काइल टेबल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर ली, कर लीजिएगा एंड उसके बाद आप इसको नॉर्मली देख सकते हैं, ठीक। अगर आपको डिलीट करना है कुछ, अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते, अगर आप करेक्टर वन ट्वेंटी सेवन करना चाह करते हो तो डिलीट भी हो जाएगा। एस्काई टेबल से सब परफॉर्म हो सकता है कुछ भी। आपको बैक स्पेस लेना है तो वो भी इससे परफॉर्म हो जाएगा। एंड उसके बाद अगर आपको स्पेस देना है तो आप ओनली करेक्टर में थर्टी टू कीजिएगा। थर्टी टू अगर आप करेंगे, देखो मैं दिखा दूँ, थर्टी टू, हाँ बैक ये स्पेस है, करेक्टर में थर्टी टू लिखिएगा और स्पेस आ जाएगा इसको जब एग्जीक्यूट करोगे तो। इस तरह से ये एग्जीक्यूट होता है। एस्काई टेबल पे होगा, कैसे होगा वन बाय वन मैं आपको दिखाऊंगा। और उसके बाद देखिएगा स्टूडेंट यहाँ पे दिया है S T R reverse R E V है, तो आर ई वी का मतलब रिवर्स होगा यहाँ पे। तो किसी भी स्ट्रिंग को अगर रिवर्स आप कराना चाहते हो तो आप नॉर्मली रिवर्स करा सकते हो। और दूसरी चीज स्टूडेंट, ये जितने भी कोड हैं ये अभी मैं आपको मेथड के थ्रू बताऊंगा एंड बाद में मैं आपको कोडिंग के थ्रू भी बताऊंगा कोडिंग से कैसा होता है कुछ, इसके अंदर कोडिंग के थ्रू भी बताऊंगा कि वन बाय वन हम कैसे भी कैसे कर सकते हैं। क्योंकि देखो जरूरी नहीं है कि आप इसके थ्रू ही करो, क्योंकि सी एक बेसिक लैंग्वेज है और आपको प्रॉपर आना चाहिए कि आप अपने खुद सेल्फ अपने फिंगर से कोडिंग कैसे कर सकते हो। क्योंकि आपके थ्रू अगर कोडिंग अभी करोगे तो आने वाली आने वाली जितनी भी लैंग्वेजेस होंगी उसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे lower case and upper case के लिए दिया हुआ है। अगर आप पूरी स्ट्रिंग को लोअर केस में चेंज करना चाहते हो तो लोअर केस एंड अगर अपर केस में चेंज करना चाहते हो तो अपर केस। तो आज के उसमें हम फर्स्ट देखेंगे स्ट्रिंग लेंथ देखने वाले हैं और बाद में हम इन सबको देखेंगे सेपरेट सेपरेट लेक्चर में। तो चलते हैं अपने वी एस कोड के अंदर और वहाँ पे करेंगे इंप्लीमेंट। तो मैं देखिएगा वी एस कोड में आ गया हूँ, ये लास्ट का लेक्चर यहाँ पे पड़ा हुआ। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप पहले उस लेक्चर को देख लीजिएगा, आपको पता लगेगा इंप्लीमेंट कैसे कर सकते हैं स्ट्रिंग को, ठीक है। तो मैं बनाता हूँ यहाँ पे नई file S T R underscore two के नाम से मेरी पहले फाइल बनी हुई थी, तो S T R underscore three के नाम से बनाऊंगा यहाँ पे। ओके, अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करता हूँ तो मेरे पास बॉक्स आ जाएगा S T R underscore three dot C के नाम से मैंने यहाँ फाइल बनाई एंड उसके बाद hashtag include S T D I O dot H int main. Main लेने के बाद हम यहाँ नॉर्मली रिटर्न करा देंगे जीरो एंड यहाँ पे मैंने किया, हम नॉर्मली यहाँ पे स्ट्रिंग लेंगे, एक स्ट्रिंग इनपुट करानी है। मैंने आपको लास्ट के लेक्चर में बताया था स्ट्रिंग इनपुट कैसे कराते हैं। Then उसके बाद मैंने यही बताया था कि विद स्पेस वाली जो स्ट्रिंग हम इनपुट कराते हैं वो कैसे कराते हैं, तो वो आपको लास्ट का लेक्चर देखना है, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा वो कैसे कराएंगे। तो इसके अंदर मैं अगर मैं यहाँ यहाँ पे कैर और यहाँ पे एस टी आर थ्री कर देता हूँ, क्योंकि देखिए थ्री इसका नाम है मेरा एस टी आर थ्री, और यहाँ पे मैंने ले लिया, मान लीजिएगा यहाँ पे मैंने टेन ले लिया है, ठीक है, मैंने टेन लिया एंड उसके बाद स्कैनएफ करूंगा। स्कैनएफ के अंदर देखो मेरे को क्या करना है, स्कैनएफ के अंदर अगर मैं यहाँ प्रेजेंट टाइप यहाँ पे सी लेता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे ये लगाता हूँ, ये मैंने ब्रैकेट ओपन किया, यहाँ पे स्क्वायर लगाया एंड उसके बाद सॉरी स्क्वायर लगना है, देखो मैं आपको दिखाई देता हूँ यहाँ पे, ये मैं यहाँ से कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद स्लैश एन लेने के बाद एस में चलना है, तो यहाँ पे मैंने किया एंड उसके बाद मैं करता हूँ slash N sorry slash N slash end and उसके बाद मेरे को यहाँ से ये करना है कैंसिल एंड यहाँ करना है मेरे को सी, देखिएगा सेम हो जाएगा, और एस करना था सॉरी। तो यहाँ पे हम करते हैं एस, करेक्टर बाई करेक्टर लेंगे पूरा, हम वो लेंगे स्ट्रिंग लेंगे तो एस कर देना है, तो एस टी आर थ्री मैं यहाँ पे कर दूंगा। इस तरह से अगर मैं इनपुट लेता हूँ, पहले मैं कराऊंगा इसको प्रिंटिंग एंड प्रिंटिंग कितनी तरह से, दो तीन तरह से मैंने बताई थी, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई स्ट्रिंग, <clears throat> माई स्ट्रिंग मैंने लिखा एंड उसके बाद स्लैश एन लगाऊंगा और उसके बाद देखिएगा आप या तो वाइल लूप के थ्रू इसको कर सकते हो। वाइल लूप के अंदर ये एस टी आर जो एस टी आर थ्री का यहाँ पे एस टी आर थ्री लिया और उसकी आई ली, आई जब तक not equal हो नल के, ठीक है, not equal. यहाँ पे आप ऐसे भी कर सकते हो। देखो स्टूडेंट, अगर आप इस तरह से नल को यूज करते हो तो भी यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, इस तरह से भी आप नॉर्मली कर सकते हो। और यहाँ पे क्या करना है, इंट I equal to यहाँ पे जीरो कर लो एंड I का इंक्रीमेंट कर देंगे नीचे। तो यहाँ पे नॉर्मली हम करेंगे ऐसे एंड प्रिंट एफ के अंदर देखिएगा यहाँ पे प्रेजेंट टाइप सी लूंगा एंड उसके बाद मेरे को, हाँ ठीक है, एंड यहाँ पे मैं S T R three under यहाँ पे ब्रैकेट लिया, सबस्क्रिप्ट वेरिएबल इसको हम बोलते हैं, एंड उसके अंदर मैंने आई पास कर दिया, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, आई का कर दूंगा इंक्रीमेंट। तो आई का इंक्रीमेंट किया एंड उसके बाद मैं करता हूँ इसको सेव, सेव करके हम करते हैं अभी एग्जीक्यूट। एग्जीक्यूट करके देखते हैं क्या आने वाला है। तो देखिएगा नॉर्मल स्ट्रिंग प्रिंट हो जाएगी हमारी यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे क्या मैंने मैसेज नहीं दिया था, कोई बात नहीं, तो मैं डायरेक्ट लिखता हूँ Ankit kumar, अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैंने, उसके बाद देखिएगा माई स्ट्रिंग मेरा मैसेज आ गया एंड उसके बाद मेरा नाम पूरा प्रिंट हो गया यहाँ पे। सॉरी मैंने Ankit लिख दिया था, Ankit लिखना था। तो एक काम करते हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंटर the string. मैं यहाँ पे एंटर the string लिख रहा हूँ। अभी एक मैं चीज़ आपको और बताऊंगा यहाँ पे नॉर्मली कि अगर हम यहाँ से, हाँ ठीक है, एंड उसके बाद स्पेस देते हैं स्ट्रिंग, ठीक है, स्लैश एन लिया मैंने एंड ये हो गया, ठीक है। हाँ मैं एक खत्म कर दूंगा। अब देखिएगा एक चीज़ और है, आप मान लीजिएगा स्ट्रिंग लेना चाहते हैं इलेवन नंबर या ट्वेल्व नंबर, कितने भी नंबर हो सकते हैं, तो उसके लिए अगर आप वो यूज़ करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं, यहाँ पे इंट एन लिया एंड प्रिंट एफ करो और यहाँ पे कर दो enter enter the length of string, string किया एंड उसके बाद स्लैश एन कर दो, यहाँ पे स्कैन एफ कर दिया आपने, स्कैन एफ करा किसको, एन को, ठीक है, एम्परसेंड एन आपने यहाँ पे लिया है। और उसके बाद यहाँ पे आप क्या पास करोगे, यहाँ पे आप एन भी पास कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे इस तरह से एन पास करते हो तो भी यहाँ पे इसका स्ट्रिंग का नंबर आ जाएगा कितना होगा, ठीक है। अब देखो नॉर्मली अगर मैं इसको करता हूँ एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट करने के बाद यहाँ पे मेरे को क्या करना है, सबसे पहले मान लीजिएगा मैंने टेन लिया एंड उसके बाद मैं यहाँ पे आ, उसके बाद इन्होंने, ठीक है, स्ट्रिंग में यहाँ पे रुकेगा नहीं, एक काम करेंगे हम यहाँ पे लेंगे स्पेस। ओके ये क्या हुआ, तो देखिएगा स्टूडेंट हमारे सामने एक प्रॉब्लम आ रही है कि यहाँ पे टर्मिनेट नहीं हो रहा है, वो एंटर the string के बाद वो यहाँ पे रुक नहीं पा रहा है। रुक क्यों नहीं पा रहा है, देखो उसका भी कारण एक मैं बताऊंगा आपको क्यों नहीं रुक पा रहा है। जब मैंने इसने कहा कि एंटर the ये टेन कहा और उसके बाद लेंथ लेने के बाद यहाँ पे टर्मिनेट नहीं हुआ। देखो ऐसा अक्सर आपके पास होने वाला है। अभी मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, एग्जीक्यूट करके दोबारा हम चलाएंगे इसको यहाँ पे एंड मैंने यहाँ पे टेन किया, टेन के बाद मैं एंटर करता हूँ, देखो अब यहाँ पे Ankit kumar मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, Ankit kumar एंड उसके बाद आ गया। अभी क्या होता है कि स्ट्रिंग में जो होता है ये जो करेक्टर लेता है वन बिट लेता है, ठीक है, वन बिट लेता है, इस वजह से इसको हमें यहाँ पे टर्मिनेट करना पड़ता है, रोकना पड़ता है। तो C Programing में जब आप यहाँ पे स्पेस ले लोगे, मैंने आपको एक बार कैलकुलेटर का जो छोटा सा प्रोग्राम बनवाया था वहाँ पे ही मैंने आपको बताया था, वो सेम कंडीशन यहाँ पे आई है। यहाँ आपको छोटा थोड़ा स्पेस ले लेना है, अगर आप पहले इंटीजर इनपुट करा रहे हो या फ्लोट इनपुट करा रहे हो तब उस केस में तो यहाँ स्पेस ले लोगे और एक सिंगल बिट स्पेस लेना है, तब यहाँ ये वर्क करने लग जाएगा। एंड अभी हम थे कहाँ पे, अभी हमको एक लेक्चर परफॉर्म ये, ये देखना था, हमको इसकी लेंथ निकालनी थी, तो लेंथ निकालेंगे। देखो पहले हमने ये कर लिया एंड इसके अंदर यहाँ पे ही मैं कर ले रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं प्रिंटफ करूंगा, प्रिंटफ के अंदर लेंथ ऑफ स्ट्रिंग मैं यहाँ लिखता हूँ एंड उसके बाद मैं प्रेजेंट टाइप डी करूंगा एंड यहाँ पे देखो एस टी आर लेंथ यहाँ पे। तो सबसे पहले उसके लिए मुझे करना क्या होगा, मैं यहाँ पे करूंगा एक लाइब्रेरी ऐड, यहाँ पे इंक्लूड, ये इंक्लूड मैंने किया S T D I O string string dot H हम ले लेंगे यहाँ पे, स्ट्रिंग डॉट एच मैंने यहाँ पे ली। तो उसके बाद देखिएगा S T R len, S T R यहाँ पे लेन करके ये आ गया एंड उसके बाद मैंने स्ट्रिंग इसके अंदर पास कर दिया। तो देखो मैंने स्ट्रिंग पास कर दिया, एस टी आर लेन आ गया है। अब लेंथ किसमें होती है, इंटीजर में होती है, तो आपको पता होना चाहिए ये इंटीजर रिटर्न करेगा। मैंने यहाँ पे लिख दिया। देखो उसके बाद हम सेकेंडली हम चलते हैं, तो मैंने इसने कहा कि एंटर the length, मैंने लेंथ टेन कर दी एंड उसके बाद देखो यहाँ पे मैं यहाँ करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैंने ओनली Ankit के यू एस इस तरह से हम यहाँ पे करेंगे। तो इसने कहा स्ट्रिंग लेंथ कितनी एट करी है। अभी एक काम करते हैं, यहाँ पे हम ऐसे ले लेते हैं, इस तरह सिलेक्शन मैंने लिया एंड देखो उसके बाद Ankit के you print करा दिया। तो देखिएगा यहाँ पे मैंने ओनली के यू इसलिए किया था कि यहाँ पे मेरे को ओनली फाइव लेने थे। तो देखो यहाँ पे one two three four five six seven eight, तो देखो इसने एक्चुअल लेंथ नहीं की, जो आपने टेन टेन दी थी वो नहीं की है। आ, इसने रिटर्न क्या किया, इसने ओनली ये रिटर्न किया है जितने आपने वहाँ पे वैल्यू इंसर्ट कराई है, ठीक है, उससे ज़्यादा इसने दिया नहीं है। इसके दोबारा एग्जीक्यूट कर ले रहा हूँ, दोबारा हम एग्जीक्यूट करेंगे इसको, मैं दोबारा दिखा दूंगा आपको। आ, हम क्या करेंगे यहाँ पे देखो इसने मैसेज दिया, मैंने ओनली यहाँ पे टू किया है, ठीक है, टू मैंने किया एंड उसके बाद मैं यहाँ पे AKSD solution कर दे रहा हूँ। मैंने AKSD solution किया, एंटर किया। देखो अब बेशक मैंने टू ही दिया था, ठीक है, इसके स्ट्रिंग में टू पास किया था, बट अभी एक्चुअल में क्या है देखिएगा, ये जो हम जब हम ये वाला फंडा यूज करते हैं ना तो वो ऑटोमेटिक डायनामिक इंक्रीज इंक्रीज करता है अपनी लेंथ को, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज है, तभी मैं आपको ये बता रहा हूँ। चाहता तो मैं यहाँ पे करेक्टर के थ्रू कराया था तब उतने ही कर पाते हैं आप इनपुट जितनी आप वैल्यू देते हैं, जितनी आप यहाँ पे वैल्यू पास करते हैं ये वाली, ठीक है। तो अभी यहाँ क्या हुआ, टू मैंने वैल्यू पास की थी, बट यहाँ पे AKSD solution जैसे मैंने लिखा, अब इन सबको काउंट करेगा। ले देख लीजिएगा आप, फोर AKSD के हो गए और उसके two four eight six and eight, eight और फोर ट्वेल्व एंड एक यहाँ पे थर्टीन हमारे हो गए। तो इसकी यहाँ पे प्रिंटिंग हो गई है, देखो इतनी लेंथ आ गई है। एक्चुअल लेंथ निकाल के देता कितने नंबर ऑफ बिट है वहाँ पे विद इन स्पेस, ये स्पेस को भी लिखता है, ठीक है, स्पेस को भी काउंट करता है। तो एस टी आर लेंथ आपने देखा यहाँ पे। सो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं AKSD solution पे ऐसे काफी लेक्चर पड़े हैं जिन जो आपको काफी हेल्प देने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे competitive programming and separate separate topic के मैंने सेपरेट सेपरेट लेक्चर यहाँ पे अपलोड किए हुए हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे कंप्यूटर फंडामेंटल से रिलेटेड भी है और आने वाले टाइम में यहाँ पे काफी कुछ आने वाला है। सो, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा और स्टूडेंट अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, thanks for watching.